बात चाहे सिख्ष्या की हो या परियावरन स्रक्ष्या की बात युआउं के भोविश्की हो या फिर चिकित्चा की सामाजिक सरोकार के लिए सदेव समर्पित संतोस देवी चेरिकेविल ट्रस्ट जखराना बहरो सचीव डोक्टर शानू राजकुमार यादो साप नियत ने किरा दे सपने देखो मेनत करो हमारे संग आगे बढ़ो छेतर में युआउं को सही रा दिखाने के लिए बहतरीन विकल्प कारगिल डिफेंस अकेडमी कोलिज डिग्री प्लस सरकारी नोकरी सो से अधिक सलक्षन देने वाली एक मात्र संस्तान स्पेशल गारंटी बेच के लिए आज ही संपरक करें जहां पर आर्मी नेवी एरफोर्स पुलिस से तमाम सरकारी नोकरियों के लिए अभ्यार्थियों को किया जाता है तयार बात चाहे कठोर फीजिकल की हो या फिर कॉंप्टिशन फाइट करने की कारगिल एकेडमी नंबर वन एकेडमी बनी हुई है बेतरीन भोजन की व्यवस्ता कड़ा अनुसासन नोकरी पर फोकस देव नगरालवर रोड बहरोड संचालक सजन यादव एक्स आर्मी नैशनल एथलेटी नमस्कार आप देख रहे हैं आप तक नेटवर्क बदलते वक्त काईना में हुदेशराज यादव वक्त उचलाज की खास ख़बरों को जानने का और ख़बरों की सुरुवात करेंगे सबसे पहले बड़ी ख़बर से बैरोड दिल्ली जैपुर नैशनल हाइवे नंबर 48 नीमराना के पास बिती रात करिब दो बज़े राजस्तान रोडवेज की बस और ट्रक में जोरदा अटकर हो गई इस तोरान दोनों वाहन हाइवे पर पलट गए जिस तोरान करीवन दो दरजन से भी अधिक सवारिया घायल हो गई सड़क हाथ से की सुचना लगते ही नीमराना पुलिस मोके पर पहुंची और बस ट्रक चालक जितने भी घायल हुए उन सभी लोगों को एम्बुलेंस की मदद से नीजी अस्पताल में भरती करवाया गया जहां पर उनका उपचार जारी है नीमराना थाना पर भरी प्रेम प्रकास ने बताया कि बीती रात को करीब दो बजे की लगबग फोन के जरी शूचना मिली कि नीमराना की हीरो चोक के पास रास्तान रोडवेज बस और टरक में टक कर हो गई जिसके बाद मोके पर पहुँचे और जाकर देखा तो दोनों वहन सड़क पर पल्टे हुए नजर आए इसमें आसपास से रहने वाले लोगों पुलिस प्रशासन की मदद से सबी गायलों को बाहर निकाला गया और अस्पिताल में भरती करवाया गया इस तोरान ट्रक चालक सहीत आदा दरजन सवारियां गायल हो गई वहीं सड़क आदसे के बाद हाईवे पर चीक पुकार मच गई समय रहते सबी लोगों को बस से बाहर निकाल लिया गया थाना परवारी ने बताया कि बस दिल्ली से अजमेर जा रही थी जैसे ही निमराना के पास पहुँची तो अचानक यह हाथशा हो गया हाईवे पर पल्टी बस और ट्रक का हाल जिसने भी देखा वो यहीं अंदेशा लगा रहा था कि कास सभी सुरक्षित हों क्योंकि सड़क हाथशा इतना तेज था कि बस के सी से दूर दूर तक बिक्रेवी मिले गायलोग कहा के थे और कहा जा रहे थे अब तक इस मामले की जानकरी नहीं मिल पाई है साथ ही सभी गायलों के परीजरों को पुलिस प्रिशासन के दूरा जानकरी लेकर सूच रही है होटल सुक सागर NH48 नियर दहमी बहरोड तमाम सुधाओं से युक सुद्ध साका आरी भोजन अनोखा स्वाद आपके लिए लेकर आए है इस्पेशल लोनी घी के पराठे आप भी चले आईए अपने परिवार के साथ होटल सुक सागर जहां बेहतरी इन क्वालिटी का खाना उपलब्ध है इतना ही नहीं प्योर वेजटेरियन के साथ होम डिलेवरी की भी स्वीदा संपरक करें हर माबाप दोलत के पीछे भागता है और सही माइनने में उनके बच्चे ही सची दोलत है जिनको सही रहा दिखाता है हैपी मिलेटरी एकेडमी जहां आप लोगों के ननिहालों को सैनिक मिलेटरी जवार नोदे गुरकुल RIMC वे सभी प्रकार की प्रतियोगी परिक्ष्याओं की प्री फाउंडेशन बैज की बेहतरीन तयारी करवाई जाती है आमिक सर मैजीशियन ओप मैथ के निर्देशन में 6 सितंबर 2020 को सुरू हुई हैपी मिलेटरी एकेडमी आज योओं के भोईष को सवारने में नमबर वन एकेडमी बनी हुई है जहाँ पर वोई एंड गर्ल होस्टल सुईदा सही तमाम सुईदाओं से युक्त एकेडमी नारनोल रोड बहरोड अलवर सांसद मेंद बालकनाथ योगिये ने वेरोड विदानसवा चेतर के पाड़ी गाओं में सही दरंपाल राज के उच मादमिक विद्धाले पाड़ी के मुख्य द्वार का उद्गाटन समहारो कारिकर्म के दोरान मुख्य तिति के रूप में सामिल हुए वही मुख्य द्वार का निर्माट स्वरगे सुंडाराम चुटनराम बीरबल हावलदार मंगतुराम पुत्र जैलदार बुराराम जिंदर की याद में जिंदर परिवार द्वारा निर्मित करवाया गया है वहीं सानसद ने गाउं के सरकारी सामुदायक अस्पताल एक एंबुलेंच वा गाउं के विकास कारिये के लिए आठ लाक रुपे की सानसद नेदी से देने की घोशना की है इस तोरान कारिकर्म के अध्यक्सता इंदराज गुजर विदायक वुराट नगर सरोज प्रधान बस्तराम यादो राजकुमार यादो रामशरूप कसाना पूरु संसद्य सचिव डॉक्टर सानू राजकुमार यादो पूर प्रधानचारिय मुकेश यादो सैत अन्य लोग मुझूद रहे सियाराम डेंटल होस्पिटल अपोजिट सीनेर सेकेंडरी स्कूल वहरोड जहार प्रकार के दातों का इलाज सफलता पूरक किया जाता है दातों से समधित जटिल से जटिल बिमारी का सफल इलाज संपर करेंप प्रोफिसर डॉक्टर रीशी देव यादो एमडियस आज की खास बिलिटिन में इतना ही छेतर की तमाम तास्तरीन ख़बरों को जानने के लिए आप जुड़े रहे आप तक नेटवर्क के साथ